हरियाणा के OBC सम्मेलन में amit shah ने बयान दिया, कांग्रेस पिछड़ा विरोधी पार्टी है, सबसे ज्यादा OBC मंत्री प्रधानमंत्री मोदी ने बनाए हैं, हरियाणा में सीएम भी OBC हैं। और यही तो चर्चा हम भी कर रहे थे कि अगर हरियाणा की बात करें तो नायब सिंह सैनी के हाथ में कमान तो है। क्या कहा amit shah ने, पहले आप वो सुनिए।
दलितों की सरकार है, गरीबों की सरकार है और मेरी ये सरकार पिछड़ों की सरकार है। और देश को पहला सशक्त बीसी प्रधानमंत्री देने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया। और आज 71 में से 27 मंत्री पिछड़ा वर्ग के देकर नरेंद्र मोदी जी ने देश भर के और हरियाणा से भी दो पिछड़े देकर हरियाणा के OBC का सम्मान करने का काम किया है। भाई और बहनों, मैं यहां आया हूं तब हुडा साहब को जरूर कहना चाहता हूं, हुडा साहब चुनाव आता है तब बीसी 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 की माला जपते हो। कांग्रेस पार्टी हमेशा से पिछड़ा वर्ग की विरोधी रही, OBC की विरोधी रही। सन सत्तावन में OBC के रिजर्वेशन के लिए काका साहेब कालेलकर कमीशन बना, कांग्रेस ने सालों तक इसको लागू नहीं किया।
अब अ, amit shah जो बात कह रहे हैं, देखिए OBC नेतृत्व की अगर बात आती है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं, ओडिशा में भी जिनके हाथ में कमान दी गई वो किस वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं, वो भी पिछड़े समाज से, आदिवासी समाज से आते हैं अगर मैं गलत नहीं हूं। तो फिर भी ये बात समझानी पड़ रही है हर्षवर्धन जी। सबसे बड़ी चिंता ये है, amit shah देश के गृह मंत्री अब सम्मेलन में खड़े हो रहे हैं, अभी भी ये बात समझा रहे हैं, क्या जनता देख नहीं रही है या कांग्रेस ने बड़ी अच्छी पट्टी पढ़ा दी है?
देखिए, मुझे लगता है इतना भी नहीं हो गया है। कई बार लगता है ना, अब भारतीय जनता पार्टी के लोगों को भी थोड़ा बैठ के अच्छे से समझ लेना चाहिए। वो भी जिस तरह से व्यवहार कर रहे हैं वो ऐसे लग रहा है कि सारे लोग चले गए। अगर चले गए होते तो 36% से अधिक पूरे देश में, और अगर सिर्फ हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो 41% से अधिक मत आपके पास नहीं होता। आपके पास सवर्ण पिछड़ा का जो गठजोड़ था वो अभी भी इंटैक्ट है। मुश्किल क्या है कि जब आप जातीय समीकरण में एकदम से दिख रहे होते हैं, जिसको कहते हैं ना कि आपको दिख रहा होता है साफ-साफ शीशे की तरह है कि उस पार क्या चल रहा है, तो आपको समझ में आता है कि हाँ भाई ये भी एक तरीका है। तो वो जातियां भी अपना एक लाभ लेने के लिए कहीं और जा रही, किसी और को जिता दे रही। अब सवाल यह है कि आप आगे की बात करेंगे क्या? आप जो कर रहे हैं उसके आगे की बात करना सीखिए। और ये भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के लिए बहुत आवश्यक है। बहुत पीछे जाकर बार-बार बात करने से अब नहीं होने वाला है, ये आप समझिए इस बात को। और भारतीय जनता पार्टी जहां
सर, आगे की बात क्या होती है, क्या होगी आगे की बात? मैं तो ये भी समझना चाह रही हूँ, अगर वो इस नैरेटिव को ये बोल के नहीं खत्म करेंगे कि देखिए लीडरशिप हमने दी, हमने आरक्षण खत्म नहीं किया, ये देश संविधान से चल रहा है, इसके इतर वो क्या बात कहेंगे?
नहीं, देखिए, जब हम आगे की बात कहते हैं तो उसका मतलब क्या होता है? आगे की बात का मतलब यह है कि जो कुछ हमने 10 सालों में किया वो बताने की ज़्यादा ज़रूरत होती है। हम क्या आगे करने जा रहे हैं वो बताने की ज़्यादा ज़रूरत होती है। हमारी पॉलिसीज ने कैसे चेंज किया है वो बताने की ज़रूरत ज़्यादा होती है। आप अगर मतलब उदाहरण के लिए हम कह रहे हैं कि राहुल गांधी आज जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं और कांग्रेस पार्टी का जिसको कहें कि एक स्टैंड है कि वो जातीय जनगणना के विरुद्ध रही है, लेकिन अब अगर राहुल गांधी कह रहे हैं कि भाई हम करेंगे, तो आज की जो बात है वो ज्यादा लोगों को समझ में आएगी या बार बार आप पुरानी बात कह रहे होंगे तो समझ में आएगी?
जी।
ये ठीक वैसे ही है कि जैसे कोई पुराना निकाल कर लेकर आए कि कोई संघ में किसी ने बहुत पहले क्या कहा होगा, आज संघ क्या कह रहा है वो महत्वपूर्ण है या पहले की कोई बात आपको ध्यान में रही होगी जो उस काल परिस्थिति के हिसाब से कही गई हो। तो मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी को आज की राजनीति करनी चाहिए, वर्तमान की राजनीति करनी चाहिए। और भाजपा के पास बहुत कुछ है। मैं फिर से कह रहा हूं, 1984 के बाद पहली सरकार है जो 240 सीट्स के साथ सरकार में है। इसलिए आपको ये मतलब समझना भी पड़ेगा कि हम कहां खड़े हैं। कमजोरियां जो है वो सबसे बड़ी बात है, डिसेंट्रलाइजेशन करना ही पड़ेगा, स्टेट लीडरशिप आपको तैयार करनी ही पड़ेगी। आपका जो मूल कार्यकर्ता है जो दूसरों को झेलता जा रहा था, चलो ठीक है भाई आराम से बैठा हुआ, चलो ठीक है लोग आने चाहिए, लोग आने चाहिए, आपने पूरा घर भर दिया और घर भर दिया, वही बेचारा किनारे खड़ा होकर बाहर कुर्सी लगा के बैठा हुआ है। तो कम से कम ये चीजें आप सोचिए, आप विधान परिषद और राज्यसभा में किसको भेजते हैं जरा वो भी सोच लीजिए। ये सारी चीजें हैं जो मुझे लगता है ठीक करने की जरूरत है। और मैं फिर कहता हूं, भाजपा के पास जब वो एक तरह से कहें कि नहीं मानी जाती थी कि पिछड़ों दलितों का कितना वोट, तब भी उसके पास पिछड़ी जाति के, दलित जाति के राष्ट्रीय नैरेटिव वाले बहुत बड़े बड़े नेता रहे हैं, उनको आगे बढ़ाने की जरूरत है। अभी भी ऐसे ढेर सारे लोग हैं। जातियों में आप बात करेंगे तो जातियों में फंसेंगे और जातियों में कटेंगे।
नहीं तो इसका सवाल तो फिर ये होता है ना रोहन कि क्या स्टेट लीडरशिप कमजोर हुई है? नरेंद्र मोदी ही अपने आप में इतने बड़े चेहरे हो गए कि स्टेट लीडरशिप में अब चेहरा ढूंढने में समस्या आ रही है। बरगद का पेड़ होता है ना, जब बरगद का पेड़ विशाल हो जाता है तो उस नीचे कोई और दूसरा पेड़ पनप नहीं पाता है।
बिल्कुल। <clears throat> नहीं मीनाक्षी, ये बिल्कुल हर, हर्ष जी ने जो बात कही है वो मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ। आप कर्नाटका उठा लीजिए, राजस्थान उठा लीजिए, मध्य प्रदेश उठा लीजिए, कई जगह तो पहले बारी जीत के आए हुए एमएलए को आप चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री बना रहे हैं, तो स्टेट लीडरशिप ग्रूम कैसे होएगी? चाहे आप न्यूज़ रूम का कल्चर देख लीजिए, क्रिकेट का देख लीजिए, फुटबॉल, आपको हर कप्तान के नीचे प्लेयर की या किसी की भूमिका तय करनी होती है, ग्रूमिंग देनी होती है। तो ग्रूम ग्रूम जो हो रही है वो किसी को आप ग्रूम करना नहीं चाह रहे या ग्रूम हो नहीं पा रहे। आप हरियाणा की बात कर रहे हैं, मैं आपको ये बता दूं कि क्यों बार बार हम ये पूछते हैं आज कि हम ओबीसी के दम पे बीजेपी वापस आना चाहती है या जाट के दम पे। क्यों नहीं समझती बीजेपी कि जब बीजेपी सत्ता में आई थी हरियाणा एक जाट बहुल्य स्टेट नहीं है। वहां पे ओबीसी 30 परसेंट है, 25 परसेंट जाट है, उसके बाद 20 परसेंट दलित है। क्यों आज कांग्रेस वहां पे पांच सीटें जीत के आई है? भूपेंद्र हुड्डा को देख लीजिए, उनका जो पीए है, पर्सनल सेक्रेटरी है, उन्होंने वो दलित रखा है। किरण चौधरी और श्रुति चौधरी को आप जाट के लिए लेके आ रहे हैं। पहले आप बीरेन चौधरी बीरेन को लेके आए, उनके बेटे को आपने फिर एमपी इलेक्ट किया जाट को खींचने के लिए। तो आप अपनी स्ट्रेंथ पे क्यों नहीं लड़ते हैं? और अगर आपको स्ट्रेंथ आपको डेवलप करनी ही थी ओबीसीज में, तो आपने वो क्यों नहीं डेवलप करी? क्यों आप आप पांच सीटें वहां पे हारे आज? हरियाणा का आप देख लीजिए, क्यों आ, हरियाणा में जो कल्चर है वो बार बार कभी आप ओपी धनखड़ को, जाट लीडर को अपना स्टेट का अध्यक्ष बना देते हैं, उसके बाद आपको लगता है कि कांग्रेस से बोरो करके चौधरी बीरेन्द्र सिंह को आप ला सकते हैं, किरण चौधरी को खींच के ला सकते हैं, श्रुति चौधरी को ला सकते हैं, या आपको समझौता करना पड़ रहा था जेजेपी से क्योंकि आपको पता था जाट बेल्ट आपके सपोर्ट में नहीं आ रही है। लेकिन मैं ये कहूंगा, अगर आज आपने ओबीसी नेता को इतना ग्रूम किया होता या दलित नेता को इतना ग्रूम किया होता तो आज बीजेपी को शायद अमित शाह जी को ये रैली ना करनी पड़ी होती। आज वो अपनी फुल बैटिंग पे आ रहे हैं क्योंकि उनको ये पता चल चुका है कि ओबीसी ही उनका बेस कार्डर है जिसके कारण वो जीत सकते हैं चुनाव आज के दम पे। जाटों के दम पे वो नहीं जीत सकते क्योंकि जाट स्वाभाविक रूप से कभी भी उनके पास में नहीं आया वो वोट।
वो नॉन जाट हरियाणा में हमेशा पॉलिटिक्स करते हैं।
तो क्यों बार बार कांग्रेस से लाना पड़ा बीरेन्द्र सिंह को, क्यों लाना पड़ा श्रुति चौधरी को?
आप सहम, सहमत हैं? सहमत है विजय जी? मैं छोटा सा छोटा सा रिएक्शन ये जो रोहन कह
ठीक बात है, नॉन जाट वाली बात ठीक है, लेकिन जैसे हर्ष जी ने जो बात की ना, वो बहुत प्यार से उन्होंने बात की कि कोर्स करेक्शन की जरूरत है। वो कह तो कोर्स करेक्शन रहे हैं, लेकिन सुझा सर्जरी रहे हैं, और वो भी बड़ी सर्जरी <laughs> कि बस अब ये जो कांग्रेस के जो लोग आए कार्यकर्ताओं पर ध्यान दें, मतलब बड़ी उनकी सारी बात से सहमत हूँ, लेकिन उन्होंने बहुत प्यार से कहा कि अब कोर्स करेक्शन की जरूरत है। कोर्स करेक्शन जो वो कह रहे हैं ना, वो मेजर सर्जरी है। अब मेजर सर्जरी के लिए पहले आपको हिम्मत करनी पड़ेगी कि क्या आप ये मेजर सर्जरी करना चाहते हैं। जो पार्टी 2013 में ये नारा देती हो कि कांग्रेस मुक्त
जी।
देश बनाना है, कांग्रेस मुक्त देश बनाना है, वो 2024 में बीजेपी को कांग्रेस मुक्त बनाने की तैयारी में लगी है।